चलो अभिषेक करें।
मस्तकाभिषेक करें, आया अवसर बड़ा ही महान।
त्रैकाले प्रसादस्य पुरुषाः कुर्वन्तु ते मंगलम, कुर्वन्तु मे मंगलम। देव्यो सूर्योदयादिका द्विगुणता विद्याधिका देवता श्री तीर्थंकर मातृकास्य जनका यक्षास्य यक्षस्तथा द्वात्रिंशत्दशाधिपाशुरादि कन्यका चाष्टदा दिक्पालादश्चैत्यमे सुरगणाः कुर्वन्तु ते मंगलम, कुर्वन्तु मे मंगलम। कैलासे वृषभस्य निर्वतमही वीरस्य पावापुरे चंपायां वसुपूज्य सज्जनपतेः सम्मेद शैले रतां शेषाणामपि चोजन शिखरे नेमीश्वरस्यारतो निर्वाणावनयः प्रसिद्ध विभुवाः कुर्वन्तु ते मंगलम, कुर्वन्तु मे मंगलम। ज्योतिर्व्यंतर्भावनामर्गृहे मेरौ कुलाद्रौ तथा जम्बूशाल्मलचैत्यसाख्यु तथा वक्षार रूप्यादिषु ईश्वाकार गिरौ च कुण्डलनगे द्वीपे च नन्दीश्वरे शैले ये मनुजोत्तरे जिनग्राहाः कुर्वन्तु ते मंगलम। यो गर्भावतरोत्सवो भगवतां जन्माभिषेकोत्सवो यो जातः परिनिष्क्रमेण विभो यः केवल ज्ञानभाक् यः कैवल्यपुरप्रवेश महिमा संभावितः स्वर्गभिः कल्याणानि ततानि पंचशततं कुर्वन्तु ते मंगलम, कुर्वन्तु मे मंगलम। इत्थं श्रीमंगलाष्टकमिदं सौभाग्य संपत्प्रदं कल्याणेषु महोत्सवेषु दयसि शङ्कराणामुषाः ये शृण्वन्ति पठन्ति ते सुजनैः धर्मार्थ कामान्विता लक्ष्मीदासे ते विपाय रहिता निर्वाण लक्ष्मीरपि मंगलाष्टक स्तोत्रम। अभिषेक प्रारंभ हो रहा है, जल का कलश हाथ में ले लें, सभी लोग तिलक लगा लें और जल का कलश हाथ में ले लें। जैनेन्द्र देव अभिषेक विधि करूं मैं कल्याण निर्भत निजनी यही है, ते लोक भविजन को सुख शांति देती स्वामी करूं नमन मैं जल से तुम्हारा। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं अरहं बम बम हम सम तम पम झम झम झीम झीम छीम छीम द्राम द्राम द्रीम द्रीम द्रावे द्रावे नमो रते भगवते श्रीमते जले नफसेच्यामि नमो रते स्वाहा। उदक चंदन तंदुल पुष्प कई चरस दीप सूप फलार्घ कई धवल मंगल कांद वाकुले जिन ग्रहित नाथ महामिजे ओम ह्रीं श्री जिनेन्द्राय नमार्गम निरूपामिति स्वाहा। नारियल के जल जो चंद्रकांत मणि के जल समधवल है पीयूष स्वार लिए अमल है, इस नाल के रस से अभिषेक करके चाहूं प्रभु मुझ वचन इसके सदृश हूँ। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं अरहं बम बम हम सम तम पम झम झम झीम झीम छीम छीम द्राम द्राम द्रीम द्रीम द्रावे द्रावे नमो रते भगवते श्रीमते नालिके रसाभिषेकम करोमि नमो रते स्वाहा। उदक चंदन तंदुल पुष्प कई चरस दीप सूप फलार्घ कई धवल मंगल गान वाकुले जिन ग्रहितनाथ महामिजे ओम ह्रीं श्री जिनेन्द्राय नमार्गम निरूपामिति स्वाहा। इक्षुरस तत्काल पेल कर पात्र भरा लिया है, माधुर पवित्र रस चुका है। हे नाथ, आप अभिषेक करूं रुचि थे मेरे वचन ते जकर्ण साय नमो। <clears throat> ओम ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं अरहं बम बम हम सम तम पम झम झम झीम झीम छीम छीम द्राम द्राम द्रीम द्रीम द्राव द्रावे नमो रते भगवते श्रीमते ईश्वरसाभिषेकं करोमि। नमो रते स्वाहा। ओम ह्रीं श्री जिनेन्द्राय नमः। अर्घ्यं निर्वपामि ते स्वाहा। घृताभिषेक घी अत्यंत पुष्टकर घृत प्रकारी संताप दूर कर से कांत देता। घी से जिन्हें अभिषेक करूं अभी मैं दीर्घायु अचल शक्ति बढ़े इसी से। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं अरहं बम बम हम सम तम पम झम झम झीम झीम छीम छीम द्राम द्राम द्रीम द्रीम द्रावे द्रावे नमोरते भगवते श्रीमते घृताभिषेकम करोमि। नमोरते स्वाहा। ओम ह्रीं श्री जिनेन्द्राय नमः। अर्घ्यम निर्वपामि ते स्वाहा। दूध का कलश पूर्णा शशांक किरणों सम कांतिधारे, ये दूध उत्तम रसायन विश्व में है। हे नाथ, क्षीरघट से अभिषेक करके मैं कामधेनु समाक्षित प्राप्त कर लूं। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं अरहं बम बम हम सम तम पम झम झम झीम झीम छीम छीम द्राम द्राम द्रीम द्रीम द्रावे द्रावे नमोरते भगवते श्रीमते दुग्धाभिषेकम करोमि। नमोरते स्वाहा। <coughs> उदक चंदन तंदुल पुष्प कई चरस दीप शुभ फलार की के दोल मंगल ज्ञान वाकुले जिन ग्रहित नाथ महामजय ओम ह्रीं श्री जिनेन्द्राय नमः अर्घ्यम निर्पामिति स्वाहा। दही का अभिषेक। जैनेन्द्र की तिहाई एकत्रित हुई क्या क्षीरो दधि पे हुआ बर्फ समी अति मंगली के रस से अभिषेक करके ते लोक मंगलमय सौ के पाऊं। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं अरहं वम मम हम सम तम पम झम झम झीम झीम छीम छीम द्राम द्राम द्रीम द्रीम द्रावे द्रावे नमोरते भगवते श्रीमते दधि अभिषेकम करोमि नमोरते स्वाहा। ओम ह्रीं श्री जिनेन्द्राय नमः अर्घ्यम निर्पामिति स्वाहा। सर्वौषधि एला लवंग कर्पूर चंदन आदि नाना सुगंध वर वस मिलाए करके सर्वौषधि मिल सार कसाय जल से संसार रोग हेतु करू नमन में। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं वरम त्रिभुवन पते है सर्वौषधि अभिषेकम करोमि नमोरते स्वाहा। ओम ह्रीं श्री जिनेन्द्राय नमः अर्घ्यम निर्पामिति स्वाहा। चतुष्कोण के चार कलश। तृष्णा निवारण करे बहु पुण्यकारी मांगल द्रव्य मिश्रित कोण कल से त्रैलोकनाथ जिनका अभिषेक करके पा जाऊं शीघ्र के सुचतुर्शयों को। ओम राम ह्रीं रूम रोम रा शिव नमोरते भगवते मंगलोत्तम कर्णाय <clears throat> कोण कलश जलाभिषेकम करोमि स्वाहा। ओम ह्रीं श्री जिनेन्द्राय नमः अर्घ्यम निर्वपामिति स्वाहा। चंदन विलेपन। ओम ह्रीं चंदन विलेपनम करोमि नमोरते स्वाहा। पुष्पवृष्टि। ओम ह्रीं सुमनः सुखप्रदाय पुष्पवृष्टिं करोमि नमोरते स्वाहा। मंगलारती। दग्धोज्जलाक्षर मनोहर पुष्पदीपै पात्रार्पित ही प्रतिदिन मैदारण त्रिलोक मंगल सुखालय कामना मारातिकम विवरोतारयामि इति मंगलारती अवतरणम। उदक चंदन तनुल पुष्प कई चरसु दीप स्वरूप फलार के दुर्मंगल गान वाकुले जिन ग्रहित नात्मा मुझे ओम ह्रीं श्री जिनेन्द्राय मार्गम निर्पामिति स्वाहा।
पूर्ण सुगंधित कलश। कर्पूर चूर्ण मलयागिरि चंदनादि नाना सुगंधि कर द्रव्य मिलाए लीने। गंधाम से नित करूं अभिषेक प्रभु का बल ज्ञान में आत्म ज्योति पाऊं। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं अरहं बम बम हम सम तम पम झम झम झीम झीम छीम छीम द्राम द्राम द्रीम द्रीम द्रावे द्रावे। नमो रते भगवते श्रीमते सुगंधित जलेन पूर्ण कलसेन अभिषेचयामि। नमो रते स्वाहा। उदक चंदन तनुल पुष्प कई चरस दीप सुप फुलार्गी कई धवल मंगल गान बाकुले जिन ग्रहित नाथ महामिजे। ओम ह्रीं श्री जिनेन्द्राय नमः। अर्घ्यम निर्वपामीति स्वाहा। शांति धारा प्रारंभ हो रही, जारी हाथ में ले ले। ओम नमः सिद्धेभ्यः, ओम नमः सिद्धेभ्यः, ओम नमः सिद्धेभ्यः। ओम नमो रते भगवते श्रीमते प्रक्षिणास्य दोषमसाय दिव्य तेजो मूर्ति नमासी शांतनाथाय शांत कराय सर्व पाप प्रणाशनाय <clears throat> सर्व विघ्न विनाशाय सर्व रोगोपसर्ग विनाशाय सर्व परकक्षोपर विनाशाय सब क्षाम नामर विनाशाय ओम राम ह्रीं रूम नोम राशि नमः। गणनी गणनी प्रमुख से ज्ञान में चतुर्विध संघस्य सर्व संघपति से अनिल कुमार जैन, श्रीमती अनीता जैन, अक्षय जैन, सुब्री जैन, संघपति श्रीमती अनामका निकुंज दिव्यांग जैन, श्रीमती अंतिमा मानव आगम सिद्धांत जैन, या दिल्ली निवासी परिवार से श्री जे के जैन पूर्व सांसद धर्मपत्नी श्रीमती निर्मल जैन सपरिवार प्रीत बिहार दिल्ली। कुलाधिपति श्री सुरेश चंद जैन, श्रीमती बीना जैन, पुत्र मनीष जैन, ऋचा जैन, अक्षय जैन, नंदिनी जैन, तीर्थंकर महावीर विश्वविद्यालय मुरादाबाद। श्री कैलाश चंद जैन सराफ, आदिश जैन, अध्यात्म जैन, सिद्धार्थ जैन, अमृत जैन, आगम जैन, चौक लखनऊ। श्री सुभाष चंद, श्रीमती सुषमा जैन, शुभचंद, श्रीमती क्षमा जैन, सूर्य जैन, श्रीमती नेहा जैन, टिकैत नगर लखनऊ। श्री अमरचंद जैन, श्रीमती अर्चना जैन, पुत्र रिंशु जैन, पुत्र वधु श्रीनैना जैन, टिकैत नगर लखनऊ। श्री नीतीश कुमार जैन, श्रीमती शालिनी जैन लखनऊ। श्री जिनराज जैन, श्रीमती मंजू जैन, श्रीमती आयुषी जैन, सिविल लाइन दिल्ली। श्री विद्या प्रकाश संजय कुमार अजय कुमार दीवान परिवार सूरत। श्रीमती मंगला सुभाष चंद्र साहू जम्बू दिवसनापुर। श्रीमती आरती जैन, संदीप जैन, संजीव जैन, अनुपम जैन, सीतेवाला परिवार प्रयाग। श्री विमल कुमार कमल कुमार कासलीवाल मुंबई। श्री दीपक जैन, श्रीमती सुभाष जी जैन वाराणसी। श्रीमती स्तुति अंकुश जैन आगरा। श्री जवाहरलाल जैन सिकंदराबाद। इंजीनियर सी आर पाटिल सब देवपुरम मांगी तुंगी। श्री संजय पन्नालाल पापड़ीवाल औरंगाबाद। श्री प्रमोद कुमार जमनलाल कासलीवाल औरंगाबाद। श्री भूषण जयचंद कासलीवाल चांदवड़। श्री चंद्रशेखर कासलीवाल चांदवड़। श्री डी ए पाटिल जयसिंहपुर। श्रीमती सुजाता शाह पुणे निवासी सपरिवार से श्री विनय जैन, सुशील जैन, वीर कुमार जैन, रितेश जैन, समस्त पदाधिकारी सदस्य जैन धर्म प्रवचनी सभा लखनऊ। श्री अतुल जैन, राकेश जैन, राजकुमार जैन, विनोद जैन, सुनील जैन, मनीष जैन, समस्त पदाधिकारी श्रीमती सुनंदा जैन, श्रीमती लतिका जैन, श्रीमती मालती जैन, श्रीमती मनोरमा जैन, समस्त पदाधिकारी सदस्य भरत ज्ञानस्थली बड़ी मूर्ति कनाट प्लेस नई दिल्ली से परिवार से न्यायमूर्ति से कैलाश चंद चांदीवाल सपरिवार औरंगाबाद, श्री दाल ललित कुमार पांड्या बाहुबली ग्रुप सपरिवार कलकत्ता, डॉक्टर विजय मीरा श्वेता अश्विन पूजा गौरव पाडोदी परिवार हैदराबाद, <coughs> श्रीमती संतोष देवी अशोक कुमार विनायका सूरत, श्रीमती ललिताबाई लालचंद नवीन कुमार सुरेंद्र कुमार नीलेश कुमार पंकज कुमार खड़गपुर साहू परिवार देवलगांव राजा, श्री प्रमोद कुमार जैन वर्धमान गुरु मॉडल टाउन दिल्ली, श्रीमती सोना देवी सेठी की स्मृति में श्री विनोद कुमार दिवस रश्मि आनंद नीतू सेठी चांदनी अभिषेक पाटोदी शिवांगी सौरभ छाबड़ा दक्ष अमायरा आराम शरण्या सेठी दीमापुर, श्री जमुनालाल लक्ष्मी देवी अपासी कमलेश दर्शना विपुल कुसुम राजकुमार सोनिया फाल्गुनी ऐसा माई पुनियाचार्य बीबी रबार परिवार मुंबई, श्रीमती मखमली देवी आनंद प्रकाश जैन के पुत्र श्री मदन कुमार प्रदीप कुमार प्रवीण कुमार जैन श्याम एन्क्लेव दिल्ली, श्री अतुल जैन श्रीमती मधु जैन स्वास्थ्य लाभार्थी अनुभव जैन श्रीमती शैली जैन रमन दीक्षा जैन प्रीत बिहार दिल्ली निवासी परिवार से श्री अजित कुमार अजमेरा श्री धन्नालाल मोहनलाल अजमेरा परिवार धुलियान पश्चिम बंगाल, श्री राजकुमार कर्ण देवी मनोज कुमार कविता हितेशी संतोष कुमार ज्योति सौम्या ओजस्वी जैन बगड़ा हावड़ा, श्री गंधर्व जैन अर्पित जैन श्री संजय जैन श्रीमती अंजू जैन गुड़गावा, श्रीमती निर्मला प्रेमचंद जैन के पुत्र श्री प्रदीप हेमलता जैन नमन आयुषी अंशु विकी जैन खारी बावली दिल्ली, श्री पी के जैन सुषमा जैन आशा जैन गाजियाबाद उत्तर प्रदेश, श्री दिनेश सर्वेश अखिलेश पाटनी ओम कैपिटल कलकत्ता, श्री विजय जैन श्रीमती रश्मि जैन राजपुर रोड दिल्ली, श्री पुखराज जी पांड्या श्रीमती अनूप देवी जैन श्री मनोज जैन श्रीमती रश्मि देवी जैन सुहाना जैन संजय जैन बबीता जैन श्रेयांश स्मृति जैन गोरखपुर उत्तर प्रदेश, श्री मनोज जैन धर्मपत्नी श्रीमती नमिता जैन पुत्र वरदान जैन श्रीमती दीप्ति उत्कर जैन हैदराबाद, श्री वेदिका जैन रिद्धि जैन तनु जैन डिफेंस कॉलोनी मेरठ उत्तर प्रदेश निवासी परिवार से श्रीमती सुमन जैन दिग्विजय सिंह जैन के पुत्र श्री आशु जैन श्रीमती रुचि जैन इंदौर मध्य प्रदेश, श्रीमती मनोरमा महेश चंद जैन के पुत्र श्री राहुल जैन डॉक्टर श्रीमती मोनिका जैन साने यथा जैन विकासपुरी दिल्ली, श्री सतीश जैन श्रीमती कुसुम जैन वैभव दिव्या कुमारी देवांशी जैन सदना उत्तर प्रदेश, अग्रवाल जैन लाटनू वाले श्री प्रकाश चंद अजित कुमार सुरेंद्र कुमार ऋषभ मनोज रुचि कुमार सपरिवार मुंबई, श्री श्याम सुंदर राजेंद्र प्रसाद संध्या राजेश पंकज ऋषभ अमित अभिषेक हरिहन पात मयंक धनावत परिवार कटक मुंबई, श्री शांति कुमार ममता प्रियतम मयूरी ऋषभ सिद्धेश आदित्य प्रीति नित्या जैन सोकानी जापान वाले जयपुर राजस्थान, श्रीमती विमला ओम प्रकाश जैन हरिद्वार, श्री सुमेरमल नर्मदा देवी अजय रिंकू अरविंद पिंकी कुशाग्र लावणिया भव्या चूड़ीवाल परिवार स्वास्थ्य लाभार कलकत्ता, श्री विनोद कुमार शकुंतला जैन श्री गौरव नीसु जैन पुनीत सूर्य जैन योगिता राहुल जैन उत्तम नगर नई दिल्ली, श्री तुलसीराम आशा देवी प्रदीप जैन खटेर कलकत्ता, श्री राधेश्याम जैन धर्मपत्नी श्रीमती सुधा जैन पुत्र श्री प्रशांत निशा जैन पुनीत अग्रवाल तुमसर जिला भंडारा महाराष्ट्र निवासी परिवार से श्रीमती रूपा रारा स्वास्थ्य लाभार्थ श्री अजय रारा गुवाहाटी आसाम निवासी सपरिवार से श्रीमती श्वेता जैन पुत्र नमन जैन सी ए पारितोष जैन सुषमा जैन लाजपत नगर दिल्ली सौ आशा संपतलाल जैन साना प्रदीप पाटनी अमायरा जैन बोरीवली मुंबई निवासी सपरिवार से ब्रिगेडियर श्री गौरव जैन सेवरा निवासी कश्मीर में सेवारत सुपुत्र श्रीमती गीता जैन के जन्म दिवस पर शुभकामनाओं सहित सपरिवार से सौ ऋतु सन्नी जैन पुत्र सौ लता पंकज जैन पांडे सिद्धांत पांडे मुंबई निवासी सपरिवार से श्री पवन कुमार काला आशा काला प्रमोद अजमेरा जागृति अजमेरा सुमति सुमित सेठी नेहा सेठी रीवा हरियान हिरान जैन बोरीवली मुंबई निवासी सपरिवार से सभी शानदारा करने वाले देखने वाले सपरिवार से सर्व ज्ञानावरण कर्म सर्व दर्शनावरण कर्म सर्व वेदनीय कर्म सर्व मोहनीय कर्म सर्व आयु कर्म सर्व नाम कर्म सर्व गोत्र कर्म सर्व अंतराय कर्म सर्व क्रोधम सर्वमानम सर्वमायाम सर्वलोभम सर्वमोहम सर्वरागम सर्वद्वेषम सर्वगजभयम सर्वसिंहभयम
चिन चिंदी बिन बिंदी चिन चिंदी बिन बिंदी चिन चिंदी बिन बिंदी चिन चिंदी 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 बिन बिंदी चिन चिंदी चिन चिंदी चिन चिंदी चिन चिंदी बिन
सर्व अग्निभयम सर्व सर्पभयम सर्व युद्ध भयम सर्व सागर नदी जल भयम सर्व जलोदर भगंदर कुष्कामलादि भयम सर्व निगडादि बंधन भयम सर्ववायुयान दुर्घटना भयम सर्व वाष्पयान दुर्घटना भयम सर्व चतुश्चक्रिका दुर्घटना भयम सर्व त्रिचक्रिका दुर्घटना भयम सर्व द्विचक्रिका दुर्घटना भयम सर्व बाष्पधानी विस्फोटक भयम सर्व विषाक्त वाष्पक्षण भयम सर्व विद्युत दुर्घटना भयम सर्व भूकंप दुर्घटना भयम सर्व भूत पिशाच मंत्र डाकनी साकिन्यादि भयम सर्व धनानि भयम सर्व व्यापार हानि भयम सर्व राज भयम सर्व चौर भयम सर्व दुष्ट भयम सर्व शत्रु भयम सर्व शोक भयम सर्व सांप्रदायिक विद्वेषम सर्व वैरम सर्व दुर्भिक्षम सर्व मनोव्याधिम सर्वातरोध ध्यानम सर्व दुर्भाग्यम सर्व अयसा सर्व पापम सर्व विद्याम सर्व प्रत्यवायम सर्व कुमतिम सर्व भयम सर्व क्रूरग्रह भयम सर्व दुखम सर्वापमृत्युम ओम त्रिभुवन शिखर शेखर शिखामणि त्रिभुवन गुरु त्रिभुवन जनता वेदांदायक सार्वभौम धर्म साम्राज नायक महात्मा महावीर सन्मति विराट वीर वर्धमान अलंकृत श्री महावीर शासन प्रभावात सर्वे जिन भक्ता सुखिनो भवन्तु।
चिन चिंदी बिन बिंदी चिन चिंदी बिन चिन चिंदी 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 बिन चिन चिंदी बिन चिन चिंदी बिन चिन चिंदी बिन बिंदी चिन चिंदी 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 बिन बिन चिन चिंदी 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 चिन
ओम ह्रीं श्रीं क्लीं रमाद्य नामाद्य जम्बूद्वीपे मेरो दक्षिण भागे भरत क्षेत्रे आर्खंडे भारत देशे उत्तर प्रदेशे शाश्वती अयोध्या क्षेत्रे वीर संवत पच्चीस सौ उनचास में मासोत्तम मासे माघ मासे शुक्ल पक्षे एकादशी तिथौ बुधवासरे नित्य पूजावसरे विधिमाना भगवान महावीर कुंडलपुर में स्थित भगवान महावीर प्रतिष्ठापना महोत्सव शुभ अवसरे विधिमाना। यम शांत धारा सर्वदेशे राज्य राष्ट्रे पुरे ग्रामे नगरे सर्वमुनि आर्का चतुर्विसंगस्य शांतिम करोतु मंगलम तनु स्वाहा। हे षोडशी शंकर पंचम चक्रवर्तीन काम रूप शांति ने स्वसुभिक्षम मना समाधिम कर्म शुक्ल ध्यानम सुयसाः सौभाग्यम अभिमतम पुण्यम विद्याम आरोग्यम श्रेयः सौहार्द्रम सर्वारिष्ट ग्रहादीन कुले कुले कटली घात मणम घाते घाते आयुद्रागे दागे सौख्यम साधे साधे।
कुरु कुरु। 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 कुरु कुरु।
ओम ह्रीं श्री शांतिनाथाय जगत शांत कराय सर्वोपद्रव शांतिम कुरु कुरु ह्रीं नमः परम पवित्र सुगंधि जलेन। जिन प्रतिमाया मत्स्य बरी शानदारम कर चतुर्भि संघस्य भारत के राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, सभी प्रदेशों के राज्यपाल, मुख्यमंत्री आदि समस्त शासका नाम, प्रशासक का नाम च सभी शानदारा करने वाले, देखने वाले सपरिवार से श्री अभय कासलीवाल औरंगाबाद निवासी सपरिवार से सर्व शांतिम कुरु कुरु, तुष्टिम कुरु कुरु, पुष्टिम कुरु कुरु, महामारी निवारणम कुरु कुरु, आरोग्य लाभम मित्र लाभम चा कुरु कुरु बसट स्वाहा।
स्वाहा।
जबले आदिनाथ भरत बाहुबली भगवान शाश्वती अयोध्या तीर्थ क्षेत्र की उदक चंदन तंदुल पुष्प कई चरसु दीप सुधूप फलार्घ कई दौल मंगल गान दबाकुले जिन ग्रहे जिन्नात्मा मुझे।
भगवान जय। की जय।
ओम ह्रीं श्री जिनेन्द्राय नमः। शांति धाराभिषेकम करोमि अर्घ्यम निरूपामीति स्वाहा। श्रुति निर्मल नीरम गंध सु अक्षत पुष्प चरुले मन हर्षाय। दीप धूप फले अर्घ सुले कर नाच ताल में रंग बजाए। श्री आदिनाथ जी के चरण कमल पर बल बल जाऊं मन वचकाए। हे करुणा निर्भव में तो आते मैं पूजो कृपाए। ओम ह्रीं एक सौ आठ प्रकृति सब देव भगवान सब गिरी मांगी तुंगी पर्वत पर विराजमान। उनके चरणारविंद में जन्मभूमि शाश्वती अयोध्या में जन्म लेने वाले भगवान ऋषभदेव अजितनाथ अभिनंदन नाथ सुमतानंद नाथ पांचों तीर्थंकर भगवान की टोंक पर विराजमान भगवान के श्री चरणों में अर्घ्यम निर्वपामीति स्वाहा। वसुद्रव संभारी तुमडिदारी आनंदकारी दृक्प्यारी तुम भवतारी करुणाधारी याते थारी सरनारी श्री सान्निधेशम नुत्नक्रेशम प्रचक्रेशम चक्रेशम हनियल चक्रेशम हे गुणदेशम द्यामत्रेशम अग्रेशम। ओम ह्रीं भगवान शांतिनाथ कुंथुनाथ अरनाथ तीनों चक्रवर्ती कामदेव तीर्थंकर पदवी के धारक ऐसे तीन तीर्थंकर भगवान की प्रतिमाएं विराजमान जम्बूद्वीप विसल हस्तिनापुर में उनके चरणारविंद में जलार्घ्यम निरूपामीति स्वाहा। जल फल वसु सदिय मथार तन मन मोद धरो गुण गाऊं बौद्ध तार पूजत पाप हरो। श्री वीर महात वीर सन्वत नायक हो जय वर्धमान गुणधीर सन्वत दायक हो। ओम ह्रीं पूज्य गणनी प्रमुख ज्ञानमती माता जी के आशीर्वाद से भगवान की जन्मभूमि कुंडलपुर जिला नालंदा बिहार में आज माघ शुक्ला एकादशी सन 2003, 2003 में यानी आज से 20 साल पहले वहाँ पर भगवान महावीर स्वामी की प्रतिष्ठा आज के दिन संपन्न हुई थी। आज है उनका प्रतिष्ठापना दिवस। उनके चरणारविंद में जलादि अर्घम निर्वपामीति स्वाहा। उदक चंदन तंदुल पुष्प कई चरस दीप स्वरूप फुलार की कई धवल मंगल गांध वाकुले जिन ग्रहे जिन साधु महामुझे। ओम ह्रीं चारि चक्रवर्ती आचार्य शांत सागर Veer Sagar शिव सागर धर्म सागर अजित सागर श्रेयान सागर अभिनंदन सागर वर्तमान सप्तम पटारा अनेकांत सागर महाराज एवं भारत में विद्यमान समस्त दिगंबर जैन संत पिछीदारी संतों के चरणों में अर्घम निर्वपामीति स्वाहा। उदक चंदन तंदुल पुष्प कई चरस दीप स्वरूप फुलार के दोल मंगल गान वाकुले जिन ग्रहे जिन साधु माया मुझे। ओम ह्रीं 108 मुनि श्री अरेह सागर महाराज साक्षात यहाँ पर विराजमान, उनके चरणारविंद में जलार्घ्यम निर्पामीति स्वाहा। पिछी कमंडल उधारी माता नमन तुम्हें हम करते हैं, अष्टद्रव्य का थाल सजाकर अर्घ समर्पण करते हैं। युग की पहली ज्ञानमती जी के चरणों में अभिवंदन है, तेरी पावन प्रतिपालक कर मेरा मन भी पावन है। ओम ह्रीं गणी प्रमुख श्री ज्ञानमती माते जलार्घ्यम निर्पामीति स्वाहा। नमोस्तु महाराज जी, नमोस्तु नमोस्तु। वंदामि माता जी, वंदामि वंदामि। पूरी गणनी ज्ञानमती माता जी का मंगल उद्बोधन और द्वादशानुप्रेक्षा ग्रंथ पर पूज्य माता जी के मंगल प्रवचन उद्बोधन प्रारंभ हो गए। सभी लोग बैठ जाएं और इसके साथ सभी भक्तों को सूचित करना है, शाश्वती अयोध्या में कल भगवान अजितनाथ का जन्म कल्याणक महोत्सव मनाया गया। भगवान की टोंक पर, जहां पर भगवान का जन्म स्थान का स्थान है, वहां पर भगवान का प्रातःकाल मंडल विधान हुआ। दोपहर में वहां पर पंचामृत अभिषेक, यहाँ से पालकी यात्रा के साथ पंचामृत अभिषेक संपन्न किया गया और ये सौभाग्य श्री वीरेंद्र कुमार जैन परिवार लखनऊ को प्राप्त हुआ। और इसके साथ पूज्य अरेह सागर जी महाराज और गणनी प्रमुख ज्ञानमती माता जी संघ का रायगंज यहाँ बड़ी मूर्ति से अजितनाथ टोंक तक मंगल पदार्पण हुआ। संघ के सानिध्य में शोभा यात्रा के साथ मंगल पदार्पण हुआ और धूमधाम से भगवान का अभिषेक करके सब लोग वापस आए। तो ये कार्यक्रम यहाँ पर संपन्न किया गया और सभी भक्तों को सूचित करना है, सभी लोग ध्यान रखें, 30 अप्रैल से 5 मई तक वैशाख शुक्ला दशमी से वैशाख शुक्ला पूर्णिमा तक पंच कल्याण प्रतिष्ठा महोत्सव का आयोजन शाश्वत अयोध्या में किया गया है, जिसकी सूचना बराबर आप तक पहुंच रही है।
सभी भक्तों को, सभी पूरी दिगंबर जैन समाज को आह्वान है, शाश्वत तीर्थ अयोध्या में पंच कल्याण प्रतिष्ठा महोत्सव में शामिल होकर के सम्मिलित होने का सौभाग्य प्राप्त करें। ये आपके जीवन के स्वर्णिम क्षण होंगे जब शाश्वत तीर्थ के दर्शन, पांच तीर्थंकरों की जन्मभूमि के दर्शन और आसपास में अन्य तीर्थंकरों की जन्मभूमियां हैं, वहाँ के भी दर्शन करने का सौभाग्य प्राप्त कर सकते हैं। अयोध्या के चारों तरफ <clears throat> वाराणसी है, श्रावस्ती है, चंद्रपुरी, सारनाथ, काकंदी, रत्नपुरी, कौशाम्बी, ये सब तीर्थ आसपास सौ दो सौ किलोमीटर में है। तो जो भी भक्त चाहे आकर के शाश्वत तीर्थ अयोध्या के साथ साथ इन जन्मभूमियों के भी दर्शन करने का प्रोग्राम बना सकते हैं। अब पूज्य माता जी का मंगल उद्बोधन।
ओम नमः सिद्धेभ्यः। ओम नमः सिद्धेभ्यः। ओम नमः सिद्धेभ्यः। ओम ह्रीं विश्व शांतिकराय श्री ऋषभदेवाय नमः।
ओम ह्रीं विश्व शांतिकराय श्री ऋषभदेवाय नमः।
ओम ह्रीं चांद्रीचर्या प्रकाशकाय प्रथम तीर्थंकर श्री ऋषभदेवाय नमः।
ओम ह्रीं चांद्रीचर्या प्रकाश का प्रथम तीर्थंकर श्री ऋषभदेवाय नमः।
ओम ह्रीं श्री शांतिनाथ कुंथुनाथ हरिनाथ तीर्थंकरेभ्यो नमः।
ओम ह्रीं शांतिनाथ कुंथुनाथ हरिनाथ तीर्थंकरेभ्यो नमः।
ओम ह्रीं श्री महावीर स्वामिने नमः।
ओम ह्रीं श्री महावीर स्वामिने नमः।
हम अब सोलह कारण पर्व की ओर चलें तो आज ओम ह्रीं अरहम प्रवचन भक्ति भावनायै नमः।
ओम ह्रीं अरहम प्रवचन भक्ति भावनायै नमः।
दस लक्षण पर्व का मंत्र बोलेंगे। ओम ह्रीं अरहन मुख कमल समुद्गताय।
ओम ह्रीं अरहन मुख कमल समुद्गताय।
उत्तम तपो धर्मांगाय नमः।
उत्तम तपो धर्मांगाय नमः।
पुनश्च ओम ह्रीं श्री चक्रवर्ती भरत स्वामिने सिद्ध परमेष्ठिने नमः।
ओम ह्रीं श्री चक्रवर्ती भरत स्वामिने सिद्ध परमेष्ठिने नमः।
ओम ह्रीं श्री द्वादशांग वाणी सरस्वती देव्यै नमः।
ओम ह्रीं श्री द्वादशांगवाणी सरस्वती देव्यै नमः।
ओम ह्रीं श्री शांति सागराचार्य परमेष्ठिने नमः।
ओम ह्रीं श्री शांति सागराचार्य परमेष्ठिने नमः।
ओम ह्रीं श्री वीर सागराचार्य परमेष्ठिने नमः।
ओम ह्रीं श्री वीर सागराचार्य परमेष्ठिने नमः।
भव्यात्मा, जैसा कि विश्व शांति कारक भगवान ऋषभदेव एक सौ आठ फुट तुंग मांगी तुंगी में विराजमान हैं। कल माघ शुक्ला दशमी का उनका प्रतिष्ठापना दिवस रहा और आज कुंडलपुर के भगवान महावीर स्वामी का प्रतिष्ठापना दिवस। और कल हम चलेंगे तो अयोध्या में त्रिकालिक चौबीसी जो विराजमान है उनका प्रतिष्ठापना दिवस है। और इसमें कल्याणक तिथियां भी, ये माघ मास अनादि निधन शाश्वत सोलह कारण पर्व, दस लक्षण पर्व और रत्नत्रय पर्व से समन्वित ऐसे पर्व भी हमारे और आपके जीवन में अनादि निधन शाश्वत सोलह कारण भावनाएं, दस लक्षण धर्म, रत्नत्रय धर्म आदि की आराधना करने की प्रेरणा देते हैं। और तीर्थंकर भगवंतों को नमन करते हुए मंगलम भगवान वीरो मंगलम गौतमो गणी मंगलम कुंद कुंदार्यो जैन धर्मोस्तु मंगलम। साक्षात गौतम स्वामी के मुख से निकली वाणी चैत्र भक्ति आदि और जो उसी परंपरा में हुए महान आचार्य श्री कुंद कुंद स्वामी, जिनकी आध्यात्मिक वाणी तो हम लोग समयसार आदि की चर्चा सुनते आए हैं, उनके द्वारा रचित जो बारह अनुप्रेक्षा, द्वादशानुप्रेक्षा ग्रंथ, मैंने कल उसका मंगलाचरण किया था। आज मैं आपको ले चलूं अध्रुव अनुप्रेक्षा, अनित्य भावना। यद्यपि यह निश्चित है आत्मा भिन्न है, शरीर भिन्न है। श्री कुंद कुंद स्वामी की वाणी में भी और सभी आचार्यों की वाणी में भी और आचार्य श्री Veer Sagar जी महाराज और अंतिम प्रवचन में अपने आचार्य सांसार महाराज जी ने कहा कि आत्मा भिन्न है, शरीर भिन्न है। कम से कम हम और आप 24 घंटे में 5 मिनट यह चिंतन अवश्य करें कि आत्मा भिन्न है, शरीर भिन्न है। और आत्मा चिन्मय ज्योतिषर भगवान परमात्मा है, शक्ति रूप में, व्यक्त रूप में नहीं। व्यक्त रूप में जिन्होंने आत्मा को प्रकट किया उनको नमन करते हुए, उनकी आराधना करते हुए हम भी अपनी आत्मा जो शक्ति रूप में परमात्मा है उसको प्रकट करने का पुरुषार्थ कर रहे हैं। ये मुनि धर्म और वर्तमान में जो श्रावक धर्म और मुनि धर्म है, ये दोनों धर्म भी अनादिकाल से चले आ रहे हैं, मुनि धर्म और श्रावक धर्म, प्रवृत्ति मार्ग, निवृत्ति मार्ग। और यही मार्ग हमें और आपको एक न एक दिन परमात्मा बनाएंगे ही बनाएंगे, निश्चित हम और आप अपनी आत्मा को परमात्मा बनाएंगे। उसी संदर्भ में महान आचार्य श्री कुंद स्वामी की वाणी में हम आपको ले चले। वर भवन जान वाहन शयनासन देव मनुय रायाणम माधुपिदु सजन नित्य संबंधिनो य पिदि बियानिच्चा।
उत्तम भवन, बड़े बड़े मकान, यान, वाहन, शयन, आसन, देव, मनुष्य, राजा, माता, पिता आदि, कुटुंबीजन और सेवक आदि सब इस संसार में जो कुछ भी दिख रहा है ये सब अनित्य है, नश्वर है और हमारी हमारी और आपकी आत्मा से पृथक है, भिन्न है। निश्चित ये सब नष्ट होने वाले हैं। सामग्निंद्रिय रूपम आरोग्यम जी जौवनम बलम तेजम सोहगम लावण्यम सुरधनमिव ससयम न हवे। सभी प्रकार की सामग्री, जितने प्रकार की सामग्री है, उत्तम उत्तम सामग्री संसार में परिग्रह और इंद्रियां, रूप, निरोगता, यौवन, बल, तेज, सौभाग्य और सौंदर्य आदि सब इंद्रधनुष के समान। आकाश में इंद्रधनुष निकला, बहुत सुंदर दिखा और किसी क्षण में विलीन हो जाता है। ऐसे उसके समान शाश्वत रहने वाले नहीं हैं। जल बुद्बुद सक्क धनु खण रुचि घन सोहमिव स्थिरम न हवे अहमिंद्रिया ठाणाहिम बलदेव पहुदिपजाया। संसार में अहमिंद्र के पद, इंद्रों के उससे भी ऊंचे नव नवग्रह में अहमिंद्र के पद, जहाँ जो यहाँ तीन लोक की रचना बनेगी आप देखेंगे, और हस्तिनापुर में निर्मित तीन लोक की रचना में सोलह सर्ग से ऊपर नवग्रह तक अहमिंद्र है और नवग्रह तक भी अभव्य जीव भी जा, जा चले जाते हैं। लेकिन ये निश्चित है सभी परिग्रह को छोड़कर, बाह्य परिग्रह को छोड़कर और नग्न मुद्रा धारण करके ही, निर्दोष चर्या पालन करके ही जा सकते हैं सोलह सर्ग के ऊपर भी। तो कहते हैं वो अहमिंद्र पद भी, और तो क्या और बलदेव पद आदि जो पर्याय हैं, शेषर सलाका महापुरुषों की आदि सब, ये सब जल पद, जल के बबूले के समान, इंद्रधनुष के समान, बिजली चमकती है आकाश में उसके समान और मेघ की शोभा के समान स्थिर रहने वाले नहीं हैं। आकाश में कभी-कभी बहुत सुंदर मेघ बन जाते हैं, मेघ में सुंदर सुंदर महल आदि दिखने लगते हैं और क्षण भर में नष्ट हो जाते हैं। तो ये सब उसी के समान। जीव निबद्धम देहम क्षीरोदयमिव विनसदे शीघ्रम भोगोपभोग कारण दब्बम नित्यम कहम होदी। आचार्य कहते हैं, देखो चिंतन करो, जब हमारा शरीर और आत्मा दूध और पानी के समान एक में हो रहा है, जैसे दूध और पानी मिला दिया एक में हो गया, उसी प्रकार से आत्मा के प्रदेश और ये शरीर बिल्कुल एक मेक है। शरीर के रग रग में प्रत्येक प्रदेश में आत्मा के प्रदेश हैं और आत्मा शरीर के आकार है। तो इस प्रकार से जीव और शरीर एक में होते हुए भी जब पृथक पृथक हैं, और वो पृथक पृथक कैसे जाने जाते हैं? जो आस्तिकवादी हैं, परलोक को स्वीकारते हैं, वो अच्छी तरह जानते हैं कि आत्मा और शरीर भिन्न है, क्योंकि शरीर से आत्मा निकल जाने के बाद शरीर को अग्नि में भस्मसात कर देते हैं। तो इस प्रकार से जीव और शरीर जब दूध और पानी के समान एक में होते हुए भी भिन्न भिन्न है, तो ये भोगो भोग की सामग्री द्रव्य आदि जो है वो तो नित्य ही, वो नित्य निश्चित ही पृथक है, भिन्न है, अलग अलग है और अनित्य है। तो क्या अपना क्या है? इसी बात को श्री कुंद कुंद देव बहुत ही सुंदर शब्दों में अब कह रहे हैं कि इसका चिंतन करने का सार क्या है। हम प्रातःकाल की मंगल वेला में जो चिंतन करें तो क्या चिंतन करें? परमठेन दुआदा देवासुर मनो राय विभवेयिम बदरितो सो अप्पा प्रसदविते चिंतये नित्यम। परमार्थ से, निश्चय नहीं से, शुद्ध निश्चय नहीं से वास्तव में विचार करके देखा जाए तो आत्मा देव असुर और नरेंद्र के वैभव से भिन्न होते हुए भी आत्मा शाश्वत है, नित्य है, शाश्वत है, नित्य है, अविनाशी है। आत्मा का कभी मरण नहीं होता है। एक पर्याय से दूसरी पर्याय ग्रहण कर लेता है। जैसे एक वस्त्र उतारे दूसरे पहन लिए, उसी प्रकार से मनुष्य पर्याय छूटी देव मिल गई, देव पर्याय छूटी मनुष्य मिल गई आदि। तो ये मनुष्य और देव पर्याय जो प्राप्त हो रही हैं, आस्तिकवादी जितने भी हैं, देखो संसार में दो तरह के लोग हैं ध्यान रखना, एक आस्तिकवादी एक नास्तिकवादी। नास्तिकवादी कौन है? प्राय करके पाश्चात्य संस्कृति से प्रभावित। पाश्चात्य संस्कृति के लोग, ये लोग नास्तिकवादी हैं, आत्मा और शरीर को नहीं मानते हैं अलग अलग। वो कहते हैं बस शरीर और आत्मा एक है, शरीर नष्ट हुआ आत्मा समाप्त, आत्मा नाम की कोई चीज़ नहीं है। वो नास्तिकवादी कहलाते हैं। पंचभूत से शरीर बना, वही आत्मा, और शरीर नष्ट हुआ आत्मा समाप्त। ये नास्तिकवादी जो हैं वो संसार में बहुत है, अत्यधिक है, लेकिन उसी में वैदिक संस्कृति को भी अपनाने वाले और जैन संस्कृति में पले, जैन संस्कृति में जन्मे, इस बात को स्वीकार करते हैं कि आत्मा और शरीर दो है। आत्मा नाम की चीज़ हमारे शरीर के अंदर विराजमान है और वो शाश्वत अविनाशी एक शरीर से दूसरे शरीर को ग्रहण करने वाला। वैदिक ग्रंथों में गीता में यही सार है कि जैसे एक वस्त्र बदल लिया जाता है, वस्त्रों का परिवर्तन आप करते हैं, उसी प्रकार से शरीर का परिवर्तन हो रहा है, शरीर बदल लेते हैं। तो जैन परंपरा के अनुसार चौरासी लाख योनियों में परिभ्रमण करते हुए, अनेक प्रकार के शरीरों को धारण करते हुए भी ये आत्मा निश्चय नहीं से शुद्ध परमात्मा है, शक्ति रूप में, बीज रूप में। जैसे दूध के अंदर मक्खन, दूध के अंदर घी शक्ति रूप में है, दुग्ध मत्ते यथाघृतम, दूध में घी शक्ति रूप में है, उसे प्रयोग से निकाला जाता है। आजकल भी दूध को निकाल कर मत, मत करके मक्खन निकाल लेते हैं, दूध से उसका सार मक्खन निकाल लेते हैं और उसे जमा कर दही बनाकर बिलोना करके मक्खन निकालते हैं। तो बात यही है, दूध से घी निकाला जाता है, वैसे ही पुनर्जन्म को स्वीकार करने वाले लोग इस बात को अच्छी तरह जानते हैं कि हम और आप चौरासी लाख योनियों में परिभ्रमण करते हुए भी इस आत्मा को परमात्मा बनाने के लिए ही ये मनुष्य पर्याय प्राप्त की है। ये मनुष्य पर्याय दुर्लभ रत्न के समान हमें मिली है। पूज्यपाद स्वामी ने तो यहाँ कह दिया कि इतस चिंतामणि रत्न, इतस चिंतामणि दिव्यम, इतः पिन्याखंडकम ध्याने न चेदुभे लभ्ये क्वाद्रियंताम विवेकिनः। अरे भव्यात्माओं, चिंतन करो, आपके एक हाथ में खली का टुकड़ा है, खली का टुकड़ा जो तिल या सरसों को पेल कर निकाल देते, तेल निकाल लिया और खली का भाग बच गया। वो एक हाथ में खली का टुकड़ा है और एक हाथ में दिव्य चिंतामणि रत्न है। आप किसमें आदर करेंगे, किसको स्वीकार करेंगे? रत्न, चिंतामणि रत्न को, दिव्य रत्न को। उसी प्रकार से ये मनुष्य पर्याय दिव्य चिंतामणि रत्न के समान हमें और आपको इस पंचम काल में प्राप्त हुई है। इस मनुष्य पर्याय में हम और आप अहिंसा परमो धर्म की शरण लेकर के जिनेंद्र भगवान ऋषभ देव से लेकर भगवान महावीर तक जो चौबीस तीर्थंकर हुए हैं उनकी शरण लेकर के, और जो अतीत काल में अनंतों तीर्थंकर हुए हैं और आगे होंगे उनकी शरण लेकर के इस संसार समुद्र को पार करेंगे। तो मनुष्य पर्याय में हमें ये चिंतन करने का अवसर मिला है। मनुष्य पर्याय में दिव्य चिंतामणि रत्न, ये धर्म, ये दिव्य चिंतामणि रत्न है। ये जो अहिंसा परमो धर्म है, दिव्य चिंतामणि रत्न है। भगवान महावीर का शासन दिव्य चिंतामणि रत्न है। भगवान ऋषभदेव का शासन दिव्य चिंतामणि रत्न है। वो हमें और आपको मिला है। तो भव्यात्माओं, बात यही है कि परमार्थ नहीं से देखा जाए, निश्चय नहीं से देखा जाए, समयसार की भाषा में आत्मा भगवान आत्मा, भगवान आत्मा है, आत्मा भगवान आत्मा, और उसी को संसार में हम भगवान आत्मा मान लेंगे तो हमको कोई पूजा नहीं करेगा। जब उसके मानने के पुरुषार्थ में लगेंगे तो ये शरीर भी पूज्य बन जाएगा। उसको आत्मा को प्रकट करने के पुरुषार्थ में साधुगण, मुनिगण आज भी और आरिकाएं ये सब उसके पुरुषार्थ में लगे हैं, और श्रावक भी पुरुषार्थ में लगे हैं। गृहस्थो मोक्ष मार्गस्थो, श्री समंतव्रत स्वामी ने कहा है कि गृहस्थ धर्म भी मोक्ष मार्ग है। गृहस्थ धर्म भी मोक्ष मार्ग है। आप भी मोक्ष मार्गी हैं। क्यों? अरे देव साधु की भक्त है, भगवंतों की पूजा करते हैं, जिन मंदिरों का निर्माण कराते हैं, मूर्तियों का निर्माण कराते हैं, पंचकल्याणक प्रतिष्ठा आदि संपन्न कराते हैं, साधुओं के संघ का संचालन करते हैं, साधुओं को आहार दान आदि दे करके और उनके मोक्ष मार्ग में सहयोगी बने हुए हैं। बहुत बड़ी बात है मोक्ष मार्ग में। इसलिए गृहस्थो मोक्ष मार्गस्थो, गृहस्थ धर्म भी मोक्ष मार्ग है और गृहस्थ भी मोक्ष मार्गी है। इस बात का हमें श्रद्धान रखते हुए और प्रतिदिन ये चिंतन करते रहना चाहिए कि आत्मा भिन्न है, शरीर भिन्न है। शरीर नश्वर है, आत्मा शाश्वत है। शरीर विनाशिक है, आत्मा शाश्वत है। आत्मा नित्य है, शरीर अनित्य है। संसार के सब कुछ अनित्य है, वैभव अनित्य है, चक्रवर्ती का वैभव और चक्रवर्ती भरत सारे वैभव को छोड़कर दीक्षा लेते ही केवल ज्ञान प्राप्त कर लेते हैं। ये उनका चिंतन क्या था? उनके गार्हस्थ जीवन में जो उन्होंने खूब गार्हस्थ धर्म में जिन मंदिर के निर्माण, साधुओं की भक्ति, गुरुओं की भक्ति, भगवंतों की भक्ति करके और आत्मा का चिंतन करके, आत्मा का चिंतन करके जो कुछ भी उन्होंने तैयारी की थी और इतनी तैयारी कर ली थी कि दीक्षा लेते ही, केशलोच करते ही केवल ज्ञान प्रकट हो गया और केवल ज्ञान प्राप्त करके बहुत वर्षों तक केवली रहे हैं। पुनः आत्मा को परमात्मा बनाकर जहाँ ऋषभदेव विराजमान है वहीं वो भी विराजमान हो गए सिद्धालय में और पुनरागमन से रहित हो गए। पुनः आप संसार में जन्म मरण के दुख को नहीं उठाएंगे। तो उन्हीं की शरण लेकर के, उन्हीं भगवंतों की शरण लेकर के हमें और आपको ऐसे पुनरागमन रहित सिद्ध अवस्था को प्राप्त करने का पुरुषार्थ करते रहना है। हमारा और आपका ये पुरुषार्थ सफल हो और आगे आने वाला अयोध्या शाश्वत तीर्थ में जो पंचकल्याणक महामहोत्सव है वो सानंद निर्विघ्न संपन्न हो और ये तीर्थ अयोध्या तीर्थ, कुंडलपुर तीर्थ आदि जयवंत रहे। इसी भावना के साथ आप सबके लिए बहुत बहुत मंगल आशीर्वाद, बहुत बहुत मंगल।
शाश्वत तीर्थ अयोध्या तीर्थ क्षेत्र की जय। कुंडलपुर के भगवान महावीर, जिनका आज प्रतिष्ठापना दिवस है, क्षण क्षण पल पल उनको बनते और खड़े होते देखा। ऐसा बेदाग पत्थर एकदम शुभ्रवर्णी पाषाण से निर्मित भगवान महावीर वास्तव में सभी को बेदाग बनने का संदेश देते हैं। तो आप सब एक बार उन भगवान महावीर के श्री चरणों में नमन करते हुए कहें, बोलेंगे, जो जीते युद्ध में शत्रु उसे रणवीर कहते हैं, जो जीते युद्ध में शत्रु उसे रणवीर कहते हैं, जितावे युद्ध में शत्रु उसे शमशीर कहते हैं, जितावे युद्ध में शत्रु उसे शमशीर, बचावे लाज सतियों की उसे रघुवीर कहते हैं, बचावे लाज सतियों की उसे उसे रघुवीर कहते हैं। वो कहाँ जन्मे थे रघुवीर, कहाँ जन्मे थे? अयोध्या की धरती पर ना। बचावे लाज सतियों की उसे रघुवीर कहते हैं, जो कुंडलपुर में जन्मा है उसे महावीर कहते हैं, जो कुंडलपुर में जन्मा है उसे महावीर कहते हैं। जब लोग कुंडलपुर के Mahaveer Bhagwan की और उस कुंडलपुर में रह करके हम सबने पूज्य माता जी की कृपा से राजगृही पर्वत की खूब वंदना की, जहाँ भगवान की प्रथम देशना खिरी, मुनि सुव्रत भगवान का जन्म हुआ।
जय।
पावापुर एक और है जहाँ भगवान महावीर का मोक्ष कल्याणक हुआ। इन तीर्थ त्रिवेणी के संगम में हम लोगों ने 22 महीने तक अवगाहन स्नान किया और वे क्षण प्रतिपल स्मरण में रहते हैं। महानुभाव, प्रकरण चल रहा है अनुप्रेक्षा का। अनुप्रेक्षा मतलब अनु अनु, बार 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 जिसका चिंतन किया जाए वो कहलाती हैं अनुप्रेक्षा। हमारे संघ में भी एक डॉक्टर अनुप्रेक्षा जैन है, पर वो तो नाम है। और वास्तव में संतगण और भारतीय संस्कृति में चाहे गीता हो और चाहे जैन धर्म के सिद्धांत हो, समय सार हो, उन सब में अनुप्रेक्षाओं का चिंतन, अर्थात शरीर और आत्मा को एक लेकर हम बैठे हैं, तभी बोल रहे हैं, तभी सुन रहे हैं। अकेली आत्मा सिद्धिशिला पर विराजमान रहती है, अकेला पुद्गल कुछ नहीं कर सकता, लेकिन दोनों के संयोग रूप से जो आज हमें मनुष्य का भाव प्राप्त हुआ, मनुष्य की पर्याय प्राप्त हुई है, उसमें हम चिंतन करते हैं और उस चिंतन को ही अनित्य अशरण आदि रूप से बारह रूप से चिंतन करने की हमें साधना, उपलब्धियां, माध्यम आचार्यों ने दिया है और आज भी इस पंचम काल के अंदर हमारे संतगण उसका चिंतन करते हैं। देखो क्या था, एक मुनिराज थे तो उनको कुछ याद नहीं रहता था, तो उनके गुरु भी परेशान, नमोकार मंत्र भी याद करते भूल जाते बेचारे, और बन गए थे मुनिराज। मैं बता रही हूँ आपको कि संत बनने पर, संत बनने के लिए वैराग्य की आवश्यकता होती है, ना कि शास्त्र ज्ञान की। अनुप्रेक्षाओं का चिंतन प्रैक्टिकल रूप से कैसे होता है, वो बेचारे भूल जाते, बार बार जा कर के ध्यान करते और फिर भूल जाते। एक दिन महाराज ने कहा उनके गुरुदेव ने कि देखो तुम इतना चिंतन करो कि तुस मांस भिन्नम, अर्थात तुस माने छिलका, मांस माने होता उड़द, समझे ना, माँ में जो धनुष वाला शाह होता है ना वो उषा, मांस माने मांस नहीं है, मांस माने उड़द। तो उड़द की दाल से छिलके को अलग करके महिलाएं और उसे शुद्ध अच्छा बना लेती हैं, फिर सुखा करके आटा बना के और पापड़ बनाती हैं। पापड़ को बड़े चाव से खाया जाता है। तो उन्होंने कहा कि बस तुमको इतना याद रखना है, तुस मांस भिन्नम, जैसे उड़द से छिलके को अलग किया जाता है, ऐसे आत्मा हो गई उड़द और तुस हो गया शरीर, तो आत्मा और शरीर भिन्न भिन्न है, ये बस सोचना। अब वो महाराज फिर भूल गए।
तुस्मास भिन्नम कहते रहे, बोलते रहे, लेकिन फिर एक दिन भूल गए, बड़े दुखी हुए। तो एक दिन बस्ती, बसतिका में भ्रमण कर रहे थे, किसी बस्ती के अंदर जा रहे थे आहार के लिए। एक देखा कि एक झोपड़ी के पास एक बुढ़ी माँ बैठी है और वो छिलका और दाल को अलग-अलग कर रही है धो करके। अरे उनने कहा कि कुछ ऐसा ही तो था, हमारे गुरु ने बताया था। तो वो खड़े हो गए और उस माँ से पूछा कि आप क्या कर रही हैं? बोले देखो इसको मैंने भिगोया और उसके बाद में इस छिलके को उड़द से अलग करें तो एकदम साफ साफ दाल हो गई और उसके बाद हम इसको पीस के पकौड़ी बना लेंगे, हम इसे सुखा के और पापड़ बना लेंगे। ये उसने समझाया। तो बोले बस मुझे तो इतना बता दो कि किससे किसको अलग किया आपने। उनने कहा हमने मांस से तुस को अलग किया, तो इसको क्या कहते हैं, तुस मासम, यानी तुस मास भिन्नम तुस मास भिन्नम। अब वो आहार नहीं किया उनने, क्योंकि उन्होंने सोचा आहार करने जाता हूँ मैं भूल जाता हूँ, आहार के साथ ही सब कुछ खा जाता हूँ। तो आ गए ध्यान करने लगे। एकदम उन्होंने बहुत स्थिर चित्त होकर के और कहा तुस मास भिन्नम तुस मास भिन्नम तुस मास भिन्नम, बोलो जरा। हाँ, एक बार या तीन बार रोज बोलना। तो तुस मास भिन्नम कहते कहते एकदम ऐसे ही स्थिर हो गए कि मैं भूल ना जाऊं और इसके लिए बिल्कुल मेरी आत्मा मेरे शरीर से अलग है। ये शरीर जो है वो तुस है, छिलका है, ये कवर चढ़ा हुआ है आत्मा के ऊपर, और मांस तो यानी कि उड़द के रूप में, सुंदर सुंदर दाल के रूप में मेरी आत्मा है। और ऐसे करके एकदम स्थिर हो गए तो उन्होंने केवल ज्ञान को प्राप्त कर लिया। क्या? केवल ज्ञान प्राप्त कर लिया। जिसे नमोकार मंत्र नहीं याद रहता था उस मुनि ने केवल ज्ञान प्राप्त कर लिया। तो आचार्य कुंद कुंद स्वामी ने अष्टपाहुड़ के अंदर उनका नाम ले लिया। बोले तुस मासम घोसंतो शिवभूति केवली जादो। क्या नाम था उनका? शिवभूति। तुस मास भिन्नम इतना रटते रटते और वो केवली भगवान हो गए। तो देखो चिंतन कितना कार्यकारी होता है। चिंतन, चाहे हम शुभ चिंतन कर लें चाहे अशुभ चिंतन कर लें, और वो चिंतन इतना कार्यकारी होता है कि शरीर से आत्मा को भिन्न करके सिद्ध शिला पर पहुंचा देता है। पूज्य माताएं हमेशा कहती हैं कि 24 घंटे में एक बार 12 भावना जरूर पढ़ना, उसकी एक पंक्ति भी याद रह गई तो समझो कि जीवन सार्थक हो जाएगा। राजा राणा छत्रपति पढ़ें, चाहे कहाँ गए चक्री जिन जीता है पढ़ें। आज हमारे जितने संत हैं वो ऐसे ही तो सोचते हैं, तभी तो तपस्या करते हैं। हम लोग भी तभी तो तपस्या करते हैं। आज हमारे सामने एक बहुत अच्छा प्रसंग आया।
कि डॉक्टर सुशील जैन मैनपुरी, जिन्होंने पूज्य गणनी ज्ञानमती माता जी की शिष्यता को स्वीकार किया और सन 1978 में एक ऐसा शिविर पूज्य माता जी के सानिध्य में होने वाले को अटेंड किया कि उसके द्वारा वो बहुत बड़े विद्वान जैन जगत के बन गए। आज उनकी दीक्षा सम्मेद शिखर शाश्वत सिद्ध क्षेत्र में आचार्य श्री प्रसन्न सागर महाराज के हाथों से हो रही है। अभी अभी हमें डॉक्टर जीवन प्रकाश जी ने संदेश दिया, बहुत ही प्रसन्नता हुई। और एक विद्वान, जिस विद्वान के लिए कहा जाता है कि वो ज्ञान रखते हैं, वो आचरण की ओर नहीं बढ़ते, तो उनके लिए बहुत बड़ा संदेश है सुशील जी का। और जिन्होंने पाँच सौ सत्तावन दिन की तपस्या शाश्वत सिद्ध क्षेत्र पर रह करके किया, आचार्य प्रसन्न सागर महाराज जी, अभी 28 जनवरी को उनका पारणा था, महापारणा। स्वामी जी को आमंत्रित किया, स्वामी जी गए, क्यों नहीं जाएंगे भाई, हम तपस्या की ओर अग्रसर हैं, तपस्वी के लिए जाएंगे। तो स्वामी जी का मूल्यांकन किया और आचार्य प्रसन्न सागर महाराज जी पारसनाथ की टोंक पर स्वामी जी से उनका पड़गाहन हुआ। इन्होंने नवधा भक्ति किया, प्रथम आहार देकर ये भी खुश हो गए। और स्वामी जी ने कहा कि माता जी अच्छा लगा, एक गुड फीलिंग हुई। आज पंच कल्याणक के मध्य उन्हीं आचार्य प्रसन्न सागर महाराज जी के हाथों से सुशील जी की दीक्षा हो रही है। हम यहीं पर शाश्वत तीर्थ अयोध्या से शाश्वत तीर्थ अयोध्या पर एक भोगी को योगी बनते देख करके और परम प्रसन्नता की अनुभूति कर रहे हैं। पूज्य गणनी ज्ञानमती माता जी पूरे संघ की ओर से सुशील जी के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। ये नहीं मालूम हमें कि क्षुल्लक दीक्षा ले रहे हैं या मुनि दीक्षा, जो भी ले रहे हैं मोक्ष मार्ग में अग्रसर हो रहे हैं। शाश्वत तीर्थ के परमाणु आपकी आत्मा को परमात्मा बनाने में कारण हो। हम भी एक शाश्वत तीर्थ पर बैठे हैं। प्रथम शाश्वत तीर्थ युगादि प्रथम तीर्थ, अयुग आदि तीर्थ, युगादि तीर्थ, अनादि तीर्थ, सृष्टि का प्रथम तीर्थ। जब अयोध्या में जन्म लेते हैं तो सम्मेद शिखर से मोक्ष को प्राप्त करते हैं। क्या ही अच्छा होता कि एक बार सुशील जी अयोध्या भी आते, शाश्वत तीर्थ के दर्शन कर लेते। कोई बात नहीं, आपने अटंडम अपना कार्यक्रम बनाया होगा और आप दीक्षा की ओर अग्रसर हैं। बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं, क्योंकि हमें तो पंक्तियां याद आती हैं सर्वार्थ सिद्धि ग्रंथ के पूज्यपाद स्वामी की, जिन्होंने तत्वार्थ सूत्र के प्रथम सूत्र की टीका लिखते हुए एक सुंदर सी बात कही कि एक शिष्य पूछता है गुरु से, किम नु आत्मना हितम। तब उसके उत्तर कि हे भगवान, आत्मा का हित क्या है?
तब वे उसके उत्तर में बताते हैं कि अवाक विसर्गम वपुषा एवं मोक्ष मार्गम निरूपयंतम मूर्तमिव, जो बिना बोले और अपने शरीर मात्र से मोक्ष मार्ग का दिग्दर्शन करा रहे हैं, ऐसे संत जिनके अंदर सम्यक दर्शन ज्ञान चारित्र की त्रिवेणी एक साथ बहती है और जिनका जीवन मोक्ष मार्ग पर अग्रसर होता है, वही असली मोक्ष मार्ग है, वही आत्मा का हित है। ऐसे हैं। अच्छा, आज राकेश जी दिल्ली से आए हैं।